वेस्ट इंडीज के बारबाडोस में होगा दक्षिण अफ्रीका और भारत का मुकाबला। क्या 2007 के सूखे को खत्म कर पाएगी भारतीय टीम? आज हमारे साथ भारतीय फैंस है, हम जानेंगे। सबसे पहले अगर पीयूष जी हम बात करें तो ट्रंप कार्ड के रूप में viratkohli को कहा जा रहा था, क्या इस बार जो कि नाम बड़े और दर्शन छोटे?
अ, जैसा कि viratkohli के बारे में कहा जाए, viratkohli वास्तव में एक बड़े प्लेयर हैं। अभी तक शुरुआती मैचेज अफ्रीका में हुए, अ, अमेरिका में हुए थे और वहाँ पे क्रिकेट अभी शुरुआत है। इसी स्लो पिच थे, बहुत सारे टीम जो कि देखने को मिला कि कम कम स्कोर पे फाइट हुआ, वहाँ पे चले नहीं हैं। हालांकि viratkohli बड़े प्लेयर हैं, बड़े मैच के प्लेयर हैं और कल हम लोग उम्मीद करते हैं कि अच्छा करेंगे।
अगर हम आपसे पूछे कि भारतीय टीम ने कुछ मैचों में टुकड़ों में प्रदर्शन किए हैं, रोहित शर्मा, सूर्यकुमार यादव को छोड़ दिया जाए तो इस बार अगर मैं पूछूं दक्षिण अफ्रीका से खतरा किसको होने वाला है, भारतीय टीम पर किसका भरोसा अभी तक आपका कायम है?
अब जैसा कि दक्षिण अफ्रीका खतरा के बारे में बात पूछ रहे हैं तो दोनों टीमों के बीच अभी तक ट्वेंटी मुकाबलों की जो बात है, छब्बीस मैच खेले गए हैं भारत और अफ्रीका के बीच, जिसमें से चौदह भारतीय टीम और ग्यारह अफ्रीका ने जीता है। वर्ल्ड कप की बात रही तो छह मुकाबले भारतीय टीम जीती है अफ्रीका से। और खतरा की बात है तो वहाँ पे स्लो पिच है, जो गेंदबाज स्विंग करा रहे हैं या फिर स्पिनर हैं, उनसे थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत है। और इसीलिए अब समझ में आ रहा है कि भारतीय टीम वहाँ पे तीन से चार स्पिनर लेके क्यों गई थी। लोगों का प्रश्न उठ रहा था कि ये क्या हो रहा है, लेकिन अब समझ में आ रहा है।
अगर तेज गेंदबाजी आक्रमण की बात करें तो जसप्रीत बुमराह ने बेहतरीन गेंदबाजी की है, लेकिन फाइनल में ट्रंप कार्ड साबित कौन होगा? जसप्रीत बुमराह के साथ अगर कहें अर्शदीप सिंह ने काफी रन भी दिए हैं, विकेट उनको मिले जरूर।
आ, जसप्रीत बुमराह के साथ देख रहे हैं कुलदीप अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और कुलदीप के साथ अक्षर हैं और हमारे जितने भी स्पिनर हैं और पांड्या भी उसमें बीच-बीच में काम कर रहे हैं, लेकिन स्पिनरों का वहाँ पे ज़्यादा दारमदार होगा और ज़्यादा भूमिका होगा और अच्छा करेंगे, पीछे करते आए हैं।
क्या महेंद्र सिंह धोनी ने 2007 में विश्व कप जीता जब वो शुरुआत थी टी ट्वेंटी की, इस बार रोहित शर्मा की टीम वैसा कर पाएगी? viratkohli है, रोहित शर्मा है, बड़े-बड़े नाम है।
आ, बिल्कुल कर पाएंगे, क्योंकि अभी तक इस विश्व कप में भारतीय टीम जो है कि सारे के सारे मैच अपने जीती है। और मैं सेमीफाइनल के बारे में भी दोस्तों में चर्चा हो रही, मैंने बोला था कि सेमीफाइनल एक तरफा होने वाला है। उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं होगा, आपने देखा क्या हुआ, और वैसे ही फाइनल भी होगा, फाइनल हम लोग जीत रहे हैं।
इस बार कप कौन ला रहा है?
कप भारतीय टीम ला रही है, एकदम सारे जो है देश में एक हर्ष का माहौल है कि दो हज़ार सात के बाद रोहित शर्मा उस कहानी को दोहराने जा रहे हैं।
इस बार का कप कौन ला रहा है?
भारत।
कौन ला रहा है कप?
India team.
इस बार कौन जीतेगा?
भारत।
दक्षिण अफ्रीका में बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं, खतरा किससे है भारत को?
भारत को पहले तो खतरा है मार्को यानसन से।
तेज बोलो, सामने देखो।
डेथ ओवरों में वो बहुत ही खतरा पैदा कर सकते हैं भारत के लिए।
मार्को यानसन ही है ऐसा बल्लेबाज। बॉलर।
दक्षिण अफ्रीका के खेमे की बात करें, आईपीएल भी वो खेलते हैं, एक अनुभव भी है, तो कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि खतरा भारत के, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका ने भी कभी भी कभी भी आईसीसी का इवेंट जीता नहीं।
नहीं, दक्षिण अफ्रीका ने भी दस का दस मैच जीता है, वो भी एक मैच हारा नहीं है। इसे उनको बॉलर भी काफ़ी अच्छे प्रदर्शन कर रहे हैं। इसमें बॉलर जो मार्को एंसन है, रबाडा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, तो उनसे तो डर होगा। लेकिन हमारे भी गेंदबाज कम नहीं है, कुलदीप यादव हुए, अर्शदीप सिंह हुए, बुमराह हुए, ये भी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वर्ल्ड कप तो हम ही लाएँगे।
दक्षिण अफ्रीका की बल्लेबाजी को कैसे देखते
बल्लेबाजी तो शुरुआती दौर में तो अगर Quinton de Kock out Quinton de Kock out हो जा रहे हैं तो बाकी कोई तो उतना मतलब चल नहीं रहा है अभी। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि उनको जल्दी आउट करके वर्ल्ड कप लाएँ।
हैं? viratkohli चले नहीं है, शिवम दुबे चेन्नई की का, शिवम दुबे चेन्नई टीम का हिस्सा थे, भारत के पाटे पिच पे रन बनाए, क्या परिवर्तन होगा फाइनल में?
नहीं, इस बार तो परिवर्तन viratkohli का हमें लग रहा है कि अर्धशतक के करीब रहेंगे, अर्धशतक से ऊपर भी मार सकते हैं।
नहीं, शिवम दुबे की जगह पे आप किसको देख रहे हैं?
शिवम दुबे की जगह पे देखिए अभी कुछ कह नहीं सकते। शिवम दुबे की जगह शिवम दुबे बढ़िया खेलेंगे, उन अच्छा प्रदर्शन करेंगे कल।
क्या बारबाडोस में भारतीय तिरंगा लहरेगा?
जी जी, एकदम बिल्कुल लड़ेगा, एकदम लड़ेगा और वर्ल्ड कप आएगा, भारत आएगा वर्ल्ड कप।
क्या इस बार होने वाला है? भारत का खिलाड़ी कौन सा इस बार चलने वाला है?
इस बार viratkohli पक्का चलेंगे और हार्दिक पांड्या।
हाँ। नाम क्या है? हाँ।
मेरा ऋषभ सिंह।
और इस बार भारतीय टीम का कौन सा ऐसा खिलाड़ी है जो चलने वाला है विश्व कप?
viratkohli viratkohli चलने वाले
तो viratkohli तो चले भी नहीं है।
तो अब चलेंगे ना।
चलेंगे।
हाँ।
विश्व कप की हम बात करें तो शुरुआती वो चर्चाएँ थी, ओपनर के तौर पे फेल हुए, कभी रोहित शर्मा चले, कभी viratkohli, लेकिन रोहित शर्मा चले, viratkohli चले नहीं, यशस्वी जायसवाल बाहर बैठे हैं डगआउट में। आप कहाँ तक देखते हैं, क्या कुछ परिवर्तन होंगे? शिवम दुबे की बात हो रही है, रविंद्र जडेजा पर भी प्रश्न चिन्ह है, क्या वो युजवेंद्र चहल को लाएँगे?
अ, जैसा सही बात आपने कहा कि ओपनर के तौर पे अ, अभी तक viratkohli चले नहीं है, रोहित शर्मा एक ए, अपना छोर संभाल रहे हैं। पचास ओवरों के क्रिकेट में हम लोग देखा था कि रोहित शर्मा ही जिम्मा संभाले थे और इसमें भी संभाल रहे हैं। और सही बात,
हेलो, हाँ, मत बोलो, मत
ज़्यादा लोगों का ये सोच है कि कोहली को उनके स्थान पे, जो कि नंबर वन का स्थान है, वहीं पे खेलना चाहिए, तीसरे नंबर पर खेलना चाहिए, ओपनर के बाद उनको आना चाहिए।
मतलब तीसरे नंबर पे।
और यशस्वी का तो चांस बनता था, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि फाइनल में कोई टीम चेंज होगी, क्योंकि कहा जाता है कि ग्यारह लड़के खड़े हैं तो उसमें एक दो ऐसे होते हैं जो ना प्रदर्शन कर प्रदर्शन नहीं अच्छा कर पाते हैं, लेकिन टीम जीतती रहती है, तो उसमें कुछ परिवर्तन मेरे हिसाब से नहीं होने वाला है।
अगर दक्षिण अफ्रीका तेज गेंदबाजी की बात करें आप सो तो बहुत बहुत सारे ऐसे तेज गेंदबाज हैं दक्षिण अफ्रीका के पास, तो तेज गेंदबाजी आक्रमण को धार देते हैं। रबादा, रोहित शर्मा के लिए हमेशा खतरा बने हैं वो, तो इस बार क्या होगा?
नहीं, खतरा तो क्या ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज खतरा नहीं थे? पैट कमिंस को जैसे स्वीप शॉट में मतलब इतना लंबा छक्का मार रहे हैं, जान पिछले मुकाबले में स्टार्क को एक ओवर में अट्ठाईस मारे थे, तो रोहित शर्मा पूरी जिम्मेवारी के साथ खेल रहे हैं। और रबाडा को भी वो अच्छे तरह फेस करेंगे और एक जिम्मेवारी भरी पारी खेलेंगे और भारत का स्कोर हम लोगों को अगर पहले बल्लेबाजी करते हैं तो 200 के पार जाएँगे और अफ्रीका को 120 के नीचे हम लोग रखेंगे।
बारबाडोस की पिच की बात करें तो दो सौ एक रन वहां का उच्चतम स्कोर है जो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वो मुकाबला हुआ है। तो कहाँ तक मानते हैं अगर जो टीम पहले बल्लेबाजी करती है वो उतना अगर स्कोर सेव करती है तो उसको वो बचा पाएगी?
पहले बल्लेबाजी अगर करते हैं हम लोग तो उसका रिकॉर्ड हम तोड़ेंगे, दो सौ के पार जा रहे हैं। और अफ्रीका को कह तो रहे हैं कि 120 से नीचे रोकना है, पहले बल्लेबाजी करें बाद में बल्लेबाजी करें।
अगर हम आपसे पूछें राहुल द्रविड़ का जो अंतिम दौरा है, क्या भारतीय टीम उनको विदाई दे पाएगी? viratkohli, Rohit Sharma, Ravindra Jadeja जैसे सरीखे खिलाड़ी हैं, क्योंकि इसके बाद शायद टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में वो दिखाई न दें, तो क्या युवा जोश इस बार दम लगाएगा?
पूरी तरह से युवा जो दम लगा रहा है और जो 50 ओवर का फाइनल हम लोग ऑस्ट्रेलिया से हारे थे, उसका दबाव तो रहेगा कहीं ना कहीं, लेकिन उसको दिमाग में लेकर सभी प्लेयरों को खेलना पड़ेगा। इस दबाव से हम लोग बाहर निकले। और राहुल द्रविड़ की बात है तो अच्छी कोचिंग उन्होंने अभी तक की है और उनको एक विश्व कप की ट्रॉफी के साथ विदाई देना चाहेंगे।
अगर हम बात करें 50 ओवर के क्रिकेट की, अहमदाबाद का वो मुकाबला था जहां पर भारतीय टीम हार गई। अभी वो उस, उसको फैंस भूले नहीं है। रोहित शर्मा जिस तरीके से बेबाकी से वो खेल रहे हैं, हमने देखा शतक के करीब थे लेकिन उन्होंने विकेट दे दिया, रन चाहिए, तो क्या इस बार वो विदाई मिलेगी? आप कहाँ तक देखते हैं? काफी करीब से आपने क्रिकेट को देखा है।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल मिलेगी। वही तो मैं बात कर रहा था कि बड़े मैचों में हम लोग अभी तक कई सेमीफाइनल खेले हैं, 2007 के बाद ये फाइनल में जा रहे हैं, तो एक दबाव तो रहेगा ही बड़े मैच का, लेकिन उसको छोटे-छोटे, जैसे आपने पीछे कहा कि टुकड़ों में प्रदर्शन भारतीय टीम कर रही है, तो ग्यारह प्लेयरों का खेल है, तो सबको अपना कुछ न कुछ करना होता है और सबके सहयोग से हम लोग जीतेंगे और अच्छा करेंगे।
इस बार का कप?
भारतीय टीम के नाम।
इस बार का कप?
भारत के नाम।
इस बार कौन जीत रहा है?
भारत जीतेगा।
क्या नाम है?
मिंसू यादव।
कौन जीत रहा है?
इंडिया जीत रहा है।
भारत की अगर बात करें तो बारबाडोस का जो मुकाबला है, दक्षिण अफ्रीका और भारत की टीमें आपके सामने होंगे। दक्षिण अफ्रीका ने भी पहली बार किसी भी आईसीसी के इवेंट पे फाइनल में प्रवेश किया है, जीत का दाव लगाएगी दक्षिण अफ्रीका भी। 2007 के बाद वो खुशी टी ट्वेंटी की मिल नहीं पाई, क्या इसे दोहरा पाएगी रोहित की सेना वेस्ट इंडीज के बारबाडोस में? मैं Sushil Tiwari.